हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ज़्यादा मज़े की रेसिपी जिसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए इसे कैसे बनाना है सीख लेते हैं। तो सबसे पहले आपने लेना होगा 200 ग्राम बोनलेस चिकन, जिसको ना ग्राइंडर जार में डालकर हल्का सा चर्न कर लें और इस तरह का हल्का मिन्स बन जाता है ये। बहुत ज़्यादा बारीक सा नहीं करना आपने। अभी आपको पैन लेनी है, इसमें दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डालना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाती है, जो हमारा चिकन हमने ग्राइंड कर कर रखा है ना, वो पूरा डाल देना है और डालकर तेज़ आंच करें और इसे लगातार भून लीजिए। इस तरह से इसके छोटे छोटे टुकड़े से होने लगेंगे और बहुत अच्छे से ये बिखर जाने से लगेगा। तो यहाँ पे आपने इसी तरह से इसे लगातार चार पाँच मिनट तक चलाते रहना है। देखिए इस तरह से मोटे टुकड़े होते हैं, उसके बाद में फिर से आपको स्पैचुला से इसे तोड़ लेना है। और अब इसी टाइम में इसमें कुछ मसाले डाल दीजिए, जैसे कि मिर्च पाउडर डाल रही हूँ मैं। मैं यहाँ पे चिकन मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ, हल्दी पाउडर, भुना कुटा ज़ीरा पाउडर, काले मिर्चों का पाउडर और नमक हस्ब ज़रूरत मैंने यहाँ पे डाला है। ये सारी चीज़ें हमें टेस्ट के हिसाब से डालनी है और डालकर इसमें लहसुन अदरक की पेस्ट भी डाल दीजिएगा एक बड़े चम्मच और इसे फिर से अच्छे से भून लीजिएगा। आप चाहे तो यहाँ पे फ्लेम मीडियम कर सकते हैं और इस मसाले के साथ में चिकन को लगातार भूनते रहें जब तक इसके छोटे से टुकड़े नहीं हो जाएँ और मसाले भी प्लस भुन नहीं जाएँ। देखिए लगातार छः सात मिनट तक मैंने इसको भूना है लो मीडियम फ्लेम पे और मसाले भी भुन चुके हैं। चिकन के बिल्कुल बारीक बारीक से टुकड़े हो चुके हैं और मॉइस्चर भी ख़त्म हो गया है। इसकी वजह से मैं यहाँ पे आधा ग्लास पानी डाल रही हूँ इसमें और पानी डालकर अभी हमें हमारे कीमे को कुक करना है। तो इस तरह से जब ये पूरा अच्छे से मसालों के साथ भुन गया है तो इसके लिड लगा दें और छः सात मिनट तक इसे मीडियम हाई फ्लेम पर कुक कर लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, फ़ौरन ही मॉइस्चर ख़त्म हो जाने से लगेगा और बिल्कुल सॉफ्ट सा कीमा आपका तैयार हो जाएगा। और ये देखें बिल्कुल अच्छे से गल भी चुका है। तो इसी तरह से हमें चाहिए था। अभी इसे ना तेज़ आंच कर कर दो हाथ भून लीजिए और बहुत प्यारे से खुशबू आने लगी है यहाँ पे। और ये रेडी है कीमा, इसे साइड पे कर लेते हैं, थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। तो इसे बोल में ट्रांसफ़र कर लीजिएगा और थोड़ा इसे अच्छे से मैश कर लेना है अभी हमें। तो जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए ना तब आप इसे हैंडल करें। आप चाहे तो स्पैचुला से ही इसे हल्का हल्का और क्रश कर लें, नहीं तो आप हाथों से कीजिएगा तो फ़ौरन हो जाएगा क्योंकि अच्छे से गला हुआ होता है। तो इस तरह से मैं इसके और छोटे से टुकड़े कर ले रही हूँ जिससे ये और अच्छे से मिल सा जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हाथों से ये मैश हो चुका है और थोड़ा थोड़ा बारीक सा कीमा बन गया है ये। तो अभी इसमें हमें कुछ चीज़ें ऐड करनी है। जब ये इस तरह का हो जाता है तो इसमें हमें बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटी हरी मिर्चें, हरा धनिया डालना है। और इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ और चीज़ें, जैसे कि इसमें लेमन जूस डालिएगा जिससे बहुत ज़्यादा चटपटा यमी सा बनेगा। तो मैंने आधा लेमन जूस डाला है, बीजे हटा दिए हैं मैंने। इसी के साथ मैं यहाँ पे इसमें ऐड करूँगी खुशबूदार सा मेरा होममेड गरम मसाला, जिसकी रेसिपी मैंने आपको दी है। फ्रेंड्स एक बार चेक कीजिएगा। और ये मसाला आधे छोटे चम्मच मैंने यहाँ पे डाला है, बहुत अच्छा प्यारा सा फ्लेवर आ जाता है। इसी के साथ मैं यहाँ पे इसमें बाइंड के लिए ना आलू डाल रही हूँ, तो तीन चार आलू आपको लग जाएगा यहाँ पे। और आलू को ना ग्रेट कर कर डाल दीजिएगा, बॉयल किए हुए आलू हैं। और अब इसे बहुत अच्छे से मिला दीजिए। अगर आपको लग रहा है यहाँ पे बाइंड कम पड़ रही है तो आप चाहे तो इसमें ब्रेड को थोड़ा तोड़ कर भी डाल सकते हैं, हल्का गीला कर कर, और बहुत अच्छे से ये मिल जाएगा उसमें। अभी यहाँ पे हमें ना इस कबाब के थोड़े से पोर्शन लेने हैं, इसके अंदर हमें मेयोनीज़ की स्टफिंग करनी है क्योंकि ये मेयो कबाब हैं, बहुत ज़्यादा मज़े के लगते हैं। तो इसी तरह से हमने इसमें डाल दिया, इसको स्टफ़ कर देनी है और अच्छे से दबाकर कबाब का शेप दे देना है इस तरह से। ये देखें बहुत ही ज़्यादा मज़े के ये मेयो कबाब बनते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए सारे कबाब मैंने बनाकर रेडी कर लिया है और अब इसकी स्लरी बनाते हैं, जिसके लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ इसमें थोड़ा सा मैदा, जो कि मैंने वन फोर्थ कप के लगभग लिया है। और अब इसमें मैं पानी ऐड कर रही हूँ हाफ़ कप और अच्छे से मैं इसे मिला दूँगी, जिससे इसमें कोई लम्ब्स नहीं पड़े, कोई गांठें नहीं रहें। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जो बैटर है ना वो बनने सा लगा है। इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ मैं, थोड़ी सी गाढ़ी रहनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पतली नहीं करनी है आपने। और अब इसमें आपने एक अंडा तोड़ना है, साथ ही इसमें थोड़ा सा फ्लेवर के लिए नमक और कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर डाल दीजिएगा और इसे बिल्कुल अच्छे से मिला लीजिएगा। तो अंडा वापस से आपको बीट कर लेना है, इसलिए अच्छे से मिला दें जिससे ये जो है ना मैदा उसमें मिल जाए। बहुत ही ज़्यादा मज़े का ज़बरदस्त सा कबाब की रेसिपी दे रही हूँ फ्रेंड्स, जिसे आप ईद पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत मज़े के ये कबाब बनते हैं, आप स्टार्टर पे इसे बना सकते हैं। अभी आपने लेना होगा ब्रेड क्रम्स, तो मैंने यहाँ पे पाउडर क्रम्स लिया हुआ है। इसी के साथ मैंने एक कबाब लेने हैं। जो हमारी अंडे और मैदे की बनाई हुई स्लरी है ना, उसमें हमें इसे डिप करना है और साथ ही ब्रेड क्रम्स के साथ में कोट कर देना है। बहुत ही ज़्यादा अच्छे से कोटिंग जो है ना इसके ऊपर लग जाती है, चिपक सी जाती है और ये कोट हो जाता है। और जब ये फ्राई होगा तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो आप चाहें तो इन कबाब्स को ना बना कर रख भी सकते हैं और स्टोर कर सकते हैं। और जब मेहमान आए आपको स्टार्टर सर्व करनी है, बनाएँ और फ्राई करें और बस गर्मा गर्म इसे इंजॉय करें, बहुत मज़े के लगेंगे। तो इस तरह से आप भी एक बार इन कबाब्स को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सारे कबाब रेडी हो चुके हैं। मैंने इसे थोड़ा सा चिल्ड कर लिया है, ठंडा कर लिया है और अब इसे हमें शैलो फ्राई करना है। तो मैंने पैन में ऑयल गरम कर लिया है, तेज़ आंच पे मैंने तेल गरम कर लिया और अब मैं एक एक कबाब हमारे डाल दे रही हूँ। और इन मेयो कबाब्स को हमें ना लगातार फ्लेम हाई कर कर ही फ्राई करना है, क्योंकि सारी चीज़ें तो ऑलरेडी हमारी कुकड हैं, बस इनको क्रिस्पी करारा होने तक फ्राई करना है जिससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाए इनमें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक साइड पे कलर आ चुका है, मैं इसकी साइड चेंज कर रही हूँ। और ये देखें दोनों साइड से हमें ना इसी तरह से तीन चार मिनट तक फ्राई कर लेना है, जिससे दोनों ही साइड बहुत प्यारा सा कलर आ जाए, बिल्कुल गोल्डन से हो जाएँगे। तो ये कबाब्स हमारे बिल्कुल अब फ्राई होकर रेडी होने वाले हैं। आपको एब्जॉर्बेंट पेपर साइड पे रेडी करना होगा और इन कबाब्स को बस गर्मा गर्म निकालते जाएं और एब्जॉर्बेंट पेपर पे रखते जाएं, जिससे जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो एब्जॉर्ब हो जाए। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ज़बरदस्त से हमारे मेयो कबाब बनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़े के कबाब्स लगते हैं और बहुत ही अच्छे हैं। टेस्ट बहुत ज़्यादा लाजवाब है इसका और बहुत ही आपको अच्छा लगेगा। उम्मीद है आप भी इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, फॉलो कीजिएगा रेसिपी मेरी। इसी तरह की और भी नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपीज़ मैंने मेरे चैनल पे डाली हैं, तो अगर आपने नहीं देखी हैं फ्रेंड्स तो जाकर देखिएगा, चैनल विजिट कीजिएगा। वहाँ पे उम्मीद है आपको बहुत कुछ नया अच्छा मिलेगा जो कि आपके बहुत हेल्पफुल काम आने वाली है। तो एक बार ट्राई करें और फॉलो कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लग रही है तो ट्राई करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट अपने प्यारे प्यारे ज़रूर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट का बहुत बेसब्री से इंतज़ार रहता है। तो अब चलें इसका रिज़ल्ट चेक कराती हूँ मैं। ये देखें ऊपर से कितनी ज़्यादा क्रिस्पी है और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फ्राई हुआ हुआ है, ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं हुआ है और बहुत ही करारा है, क्रिस्पी है। और ये देखें मेयो अंदर से बहुत ही क्रीमी लगता है और कबाब बहुत ही मज़े के बने हैं। तो इसे आप केचप के साथ में सर्व कीजिएगा तो बहुत कमाल का लगेगा। एक बार फॉलो कीजिए, अच्छी लग रही रेसिपी लाइक करें, शेयर करें, ट्राई कीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। बाय, अल्लाह हाफिज़।